विपक्ष के एवियम को लेकर सवाल उठाने पर जनतंत टीवी से यूपी कैबिनेट मंतरी सुरेश राणा ने कहा कि हार की बॉकलाहट में विपक्ष एवियम पर सवाल उठा रहा है इसके अलावा चुनाब नतीजों और पार्टी के प्रदर्शन को लेकर हमारे समाध दाता अमिद चौधरी ने सुरेश राणा से खास बात चेट की हमारे साथ यूगी गैबिनेट के मंतरी सुरेश राणा जी मुझूद है सर कल नतीजे आने वाले हैं क्या नुमाना को प्रदान मंतरी के रूम में राह हो जिस प्रकार की तपश्या उन्होंने की है राजनीती सही माइने में एक सेवा भाव से करनी है उन्होंने बोला मैं प्रदान मंतरी नहीं प्रदान सेवक हूँ तो देश की राजनिती की परिफासा बदल गई और लगातार गाउं, गली, किसान, मजदूर, व्यापारी, नोजवान सब की एक साथ चिंता करना, उनका ध्यन करना और उनकी समच्चाओं का समधान करना जो जीवन में नहीं सोच सकता था कि कभी मैं घर बना पाऊंगा उसका घर दे करके उसका सबना साकार करना किसी को मुफ्त बिजली का कनक्सन देना तो आठ करोड परिवारों को गैस के सिलंडर उपलब्द करा देना यह अभूतूर काम प्रधान मंत्री जी ने किया है और उसी का परिणाम है कि जनता ने सरवे पहले ही तै कर दिया था जनता ने महोर पहले ही लगा दी थी और गली गली और गाउगाउं से अवाज आ रही थी के फिर एक बार मोदी सरकार और वो ही कल होने वाला है फिर एक बार मोधी सरकार जब चलती है तो उन्हें पहले से लगा हुआ और ये तमाम जितने भी घटबंदन हुए हैं ये सारे घटबंदन पहले से ही इस बात का सबूत था कि इन सम लोगों को मालूम था कि देश में अंडर करंट है देश में मोधी जी की सुनामी है उन्होंने मोधी जी को रोकने के प्रियास की है और देखा हुआ लोग तंतर में सैद आजादी के बाद पहली बार इस प्रकार के सब्दों का इस्तेमाल हुआ होगा क्या क्या नहीं कहा उन्हें पर जाती की टिपनी की उन्हें के परिवार की टिपनी की क्या क्या नहीं कहा लेकिन उस वेक्ती ने जरादी यह नहीं खोया और इस देश को दिखाया कि लोक तंत्र में आस्था क्या होती है और प्रधान मंत्री जी ने लोक तंत्रिक मर्यादाओं का पूरी तरह पालन करते हुए और एक-एक सब्द सभी का सम्मान करते हुए बोला बच्ची मंगाल में लोग बोलते हैं तो वो दीदी कह करके पुकारते हैं यह है सही लोक तंत्र है तो मुझे विश्वास है कि पच्ची मुत्वदेश का किसांद बहुत मजबूती के साथ आधरनी मोदी जी के साथ खड़ा है और परिणाम पर उसका सिधा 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 सर दिखाई देगा जन्यवाद सरम से बात करने के लिए सुरेश राना जी थे जिनका कहना है कि कल जो आने वाले नतीजे हैं वो चुकाने वाले होंगे और बीजे पी एक बड़ी जीत दर्ज करेगी अमिच्च उधरी जन्तंत टीवी दिली